नमस्कार, Vindhya Times में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं हूं विवेक। रैगाँव का रण, चुनाव प्रचार थम चुका है, तमाम पार्टियों ने अपनी ताकत झोंक दी है। बड़े नेताओं की सभाएं हुई, शिवराज सिंह जी की कई सभाएं हुई, कमलनाथ की कई सभाएं हुई। तो कैसा होगा यह रैगाँव का रण? इसमें विश्लेषण के लिए आज हम बैठे हैं और ये जानना ज़रूरी हो जाता है कि तमाम सभाओं के बाद कैसी परिस्थितियां होगी, कैसा जातिगत समीकरण होगा और कैसी, क्योंकि बयानबाजी की कई बातें आई और कई नेताओं द्वारा कई ऐसी कार्यवाहियां हुई जिसमें बयानबाजियां हुई। तो इस विषय पर बात करने के लिए आज हमारे साथ Vindhya Times के editor in chief Amit Mishra ji हैं, जिनसे हम डिस्कस करेंगे कि कैसा होगा, परिणाम कैसे होंगे, चुनाव प्रचार के बाद कैसी स्थितियां बन सकती हैं। तो पहला सवाल मैं ये चाहूँगा कि क्योंकि ये जो पूरा कैंपेन था तो पूरा शिवराज सिंह और कमलनाथ के बीच में हुआ। शिवराज सिंह जी की कई सभाएं हुई और शिवराज सिंह जी का आदिवासियों के यहाँ भोजन करना और कमलनाथ जी की तमाम सभाएं हुई जिसमें कई जगह जाना, भरजुना देवी के मंदिर जाना, शंकर मंदिर जाना। तो कैसा कैंपेन हो हो सकता है, कैसी स्थितियां आगे, परिणाम कैसे हो सकते हैं इसके?
देखिए, जब से Madhya Pradesh में सत्ता परिवर्तन हुआ है, चाहे दो हज़ार अठारह की बात की जाए, अठारह के बाद जो परिस्थितियां बनी उसके साथ जब ये सरकार गिरी है, उस सरकार के गिरने के बाद जो पूरे समीकरण है वो पूरी तरह से कुछ इस तरह से हो गए हैं कि पूरी जो लड़ाई है वो बीजेपी कांग्रेस से ज़्यादा कमलनाथ बनाम शिवराज सिंह चौहान रही है। आपको पीछे ले जाते हैं जब उन तमाम सीटों पर उपचुनाव हुए जहां सिंधिया के लोग पार्टी छोड़कर गए, मंत्री बने, वहां भी जब कैंपेन चल रहा था तो स्पष्ट था कोई शीर्ष नेतृत्व से नहीं, कोई बड़ा नाम नहीं इनको, पूरी लड़ाई जो थी वो शिवराज सिंह चौहान बनाम कमलनाथ थी। पहले चूंकि सिंधिया का गढ़ था तो सिंधिया का इन्वॉल्वमेंट उस समय ज़्यादा था, लेकिन आप अब की परिस्थितियां देखिए, अब जब ये चार सीटों पर उपचुनाव की वोटिंग होनी है, कैंपेन थम चुका है, प्रचार थम चुका है, बात चाहे रैगांव की की जाए, चाहे खंडवा की की जाए, चाहे पृथ्वीपुर की की जाए, चाहे जोबट की की जाए, यहां स्पष्ट संदेश जा रहा है जनता में कि ये लड़ाई जो है वो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ के बीच है। यहां बीजेपी कांग्रेस ठीक है, राजनीतिक दल हैं, संगठन है, सब कुछ है। यहां पर कांग्रेस में संगठन में सब कुछ कमलनाथ ही हैं, नेता प्रतिपक्ष हैं, पूर्व मुख्यमंत्री, साथ ही साथ प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। लेकिन वहां पर आप देखिए, वहां पर सबसे ज्यादा बीजेपी इस चीज पर कॉन्शियस थी, क्योंकि जिस तरह का परिणाम दमोह का आया था, उसके बाद ये उपचुनाव हो रहे हैं। और मुद्दे जो हैं, मुद्दों से पहले बार बार एक ही बात के जिक्र, काउंटर में वही दो लोग, यानी शिवराज के काउंटर में जब भी बोलेंगे तो सीधे कमलनाथ बोल रहे हैं, कमलनाथ के विपक्ष में सीधे शिवराज बोल रहे हैं। तो ये पूरी लड़ाई जो है कमलनाथ बनाम शिवराज सिंह चौहान, दोनों के लिए वर्चस्व की लड़ाई है। वर्चस्व की लड़ाई, देखिए इन परिणामों से कुछ होना नहीं है, ना सरकार गिर जाएगी ना कोई ऐसी चीज हो जाएगी, लेकिन ये परिणाम जो भी दल जीतेगा वो इसको प्रोजेक्ट करेगा कि ये सेमीफाइनल था। जैसा चित्रकूट उपचुनाव को आप देखिए, दो हज़ार सत्रह में जब वो चुनाव हुआ चित्रकूट का, उस समय क्या बताया गया उपचुनाव में कि ये सत्ता का सेमीफाइनल है। और उस सेमीफाइनल में जब जीत मिली तो जीत में इतने उत्साहित थे कांग्रेस के नेता, बाद में भी वो सीट उनके पास रही, लेकिन ये हुआ कि message, clear cut message public ने दे दिया है, और शायद वो क्लियर कट मैसेज था अगर इस तरह के परिणामों से अगर देखा जाए तो। बाद में दो हज़ार अठारह में कांग्रेस की सरकार बनी, लेकिन अब इसको अलग अलग डायमेंशन में समझ रहे हैं कि एक लोकसभा सीट है जहां पर एक बहुत बड़ा त्याग हुआ, उसके साथ ये जो सीटें हैं, जुगल किशोर बागरी वहां के बड़े नेता थे, वो जब वहां से हटते, उनका निधन होता है, उसके बाद वहां ये चुनाव होना, तो एक इमोशनल कार्ड पार्टियां खेलती हैं, ठीक। लेकिन चूंकि उनके बेटे को टिकट नहीं मिला है तो उस फैक्टर पे इस पूरे चुनाव में उतनी बात नहीं हो पाई, बल्कि कांग्रेस ने इसमें ज्यादा बात की है कि जुगल किशोर बागरी को लेकर बार बार अजय सिंह राहुल जुगल कक्का जुगल कक्का कह के जिक्र कर रहे थे कि गलत किया गया, उनके बेटे को टिकट नहीं दिया गया। वो इमोशनल कार्ड बीजेपी नहीं खेल रही थी, क्योंकि बीजेपी ने जो लाइन नई तैयार की है जिसमें स्पष्ट रूप से वो कह रहे हैं कि नए लोगों को मौका देना है, ये एक बड़ा फैक्टर है। फिलहाल जो पूरा कैंपेन रहा वो कमलनाथ बनाम शिवराज सिंह चौहान रहा।
ठीक है, आपने अजय सिंह राहुल की बात की, क्योंकि जातिगत समीकरण बहुत बड़, बड़ा मुद्दा होता है। पार्टियां कहती हैं कि हम जातिगत समीकरण की वकालत नहीं करते हैं, लेकिन तमाम नेताओं को लाना, केशव प्रसाद मौर्य को लाया गया, उमा भारती की सभा हुई, तो इसमें जातिगत समीकरण कैसे बैठ रहे हैं?
देखिए, राजनीतिक दल ये कहना तो छोड़ ही दें, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे Madhya Pradesh हो, चाहे कोई भी राज्य हो, जाति धर्म के आधार पर ये पूरी सियासी बिसात बिछाते हैं। जातियां क्या कहती हैं, जातियों में क्या आक्रोश है, वो किससे मानेंगे, ये सब कुछ दिख जाता है। उपचुनाव है, पता है कि थोड़े टाइम बाद फिर से दो हज़ार तेईस में मतदान होना है, तमाम तरह की परिस्थितियां हैं, लेकिन सरकार जब होती है तो सरकार के लिए यह प्रतिष्ठा का चुनाव होता है।
कोरोना की विसंगतियां, कोरोना से मौत, आंकड़ों में हेरफेर, तरह तरह के मुद्दे हैं। फिर उसके उतर उसके इतर राष्ट्रवाद, फिर उसके बाद तमाम दिल्ली से पूरे मुद्दों को जोड़ना, सब कुछ करना, ये सब कुछ दिखता है। अब जब ये परिस्थितियां इस तरह से खड़ी होती हैं तो ये राजनीतिक दल सिर्फ बोल सकते हैं कि जातिगत कोई फैक्टर नहीं है। हर बार पूरा कैलकुलेशन हर सीट में, चाहे कहीं भी हो, जाति के हिसाब से ही होता है। आप समझिए कि राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट की सभा कराई जाती है, बताया जाता है कि गुर्जर समाज सुन ले जो गद्दारी करके गए, सचिन बिरला जो पिछले दिनों चले गए, उसके बाद वो सभा कराई जाती है, एक संदेश देने की कोशिश की जाती है। ये जातियों में जिस तरह का ये पूरा पैरामीटर सेट होता है वो रैगांव में बहुत क्लियर दिख रहा था। क्लियर इसलिए दिख रहा था कि जिनकी संख्या, जिन जातियों की संख्या दो हज़ार है, उसको टारगेट करने के लिए एक अलग वोट। आप बीजेपी का एग्रेसिव कैंपेन जब देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि लोधी समाज के वोट को टारगेट करने के लिए एक नेता, यादव समाज को टारगेट करने के लिए एक नेता, कुशवाहा समाज को टारगेट करने के लिए अलग तैयारी, भरत सिंह कुशवाहा शायद उनको भी यहां बुलाया गया था बीजेपी से। उसके अलावा
सिद्धार्थ कुशवाहा को उसमें अग्रेसिव किया गया।
सिद्धार्थ कुशवाहा को बिल्कुल फुल फ्लैश की आपके यहां से कोई चीज वो नहीं होनी चाहिए, तरह तरह की बातें थी कि पूरी कोशिश की जा रही है उस वोट को वो करने के लिए। ये एक प्रथा है, ठेका लेने की प्रथा। राजनीतिक दल इस चीज को बहुत अच्छे से समझते हैं। अब आप समझिए कि यहां पर जो समीकरण है, जिस तरह की कैलकुलेशन की बात होती है, अड़तीस हजार ब्राह्मण वोट है, कितना वोट ध्रुवीकरण हो पाएगा? बीजेपी के अपने दावे हैं, कांग्रेस के अपने दावे हैं। नीलांशु चतुर्वेदी हर जगह बहुत एग्रेसिवली कैंपेन कर रहे थे, उनकी बगल वाली विधानसभा सीट भी है, शायद ज्यादा प्रभाव हो। बीजेपी से तमाम लोगों को तैनात किया गया, चाहे राजेंद्र शुक्ल हों, पूर्व मंत्री हैं, वर्तमान विधायक हैं रीवा से, उसके अलावा अलग अलग लोगों की तैनाती की गई। फिर आते हैं क्षत्रिय वोटर्स में, चौबीस हजार की संख्या है और इस बात को बिल्कुल डिनाई नहीं किया जा सकता कि अजय सिंह राहुल का वहां ज्यादा अच्छा ग्राउंड था एज कंपेयर टू, लोग ये भी कहते हैं कि सीधी से ज्यादा अच्छी जमीन सतना की है। बहुत कम वोटों से दो हज़ार चौदह में मोदी लहर के उसमें हारे। वहां पर वो जिस तरह से कैंपेन कर रहे थे, मतलब छोटी छोटी सभाएं, गांव-गांव में पहुंचना, इसका कितना इंपैक्ट पड़ेगा, ये जब वोटिंग होगी तब ये कन्वर्जन समझ में आएगा। फिर उसके साथ कुशवाहा वोट बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसके साथ एक चीज और बता दूं, सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो ये है कि उसके अलावा जो जातियां हैं, जैसे दाहिया समाज के पांच हजार वोट, फिर छोटी छोटी जो जातियां हैं पंद्रह सौ वोट, सत्रह सौ वोट, इसका बंच किसके साथ जाएगा वो सब कुछ निर्धारित कर जाएगा। कोल समाज के पंद्रह हजार वोट, शरद कोल लगातार पूरे कैंपेन में रहे हैं।
तो हर राजनीतिक दल इन जातियों के हिसाब से पूरे कैंपेन को अपने पक्ष में करने की कोशिश करता रहा, चाहे वो बीजेपी रही हो चाहे कांग्रेस रही हो। कमलनाथ की सभाएं हो रही थी, शिवराज सिंह चौहान का ये जो रात्रि भोज वाला प्रोग्राम है ये कितना असर कर जाएगा। गणेश सिंह पूरे कैंपेन को एक तरह से हेड करते हुए दिख रहे थे, हर जगह जिस तरह से रहे। मंत्रियों की छः छः सात सात मंत्रियों की वहां ड्यूटी, उसके एवज में ऐसा नहीं कि कांग्रेस ने गलत कैंपेन को बहुत कमजोर रखा, उतना ही एग्रेसिव रहे। प्रभारी लखन घनघोरिया रहे लेकिन फ्रंट में नहीं रहे, क्योंकि वहां पर जिसकी जमीन है, जिसका अधिकार क्षेत्र एक तरह से कह सकते हैं, जिस जिसके कहने पर वोटर कन्वर्ट हो सकता है, उन चेहरों को इस बार विधिवत इस्तेमाल किया गया। क्योंकि कहीं ना कहीं कांग्रेस के सामने एक एग्जाम्पल था, अनूपपुर में जिस तरह की हार हुई या अलग अलग सीटों में जिस तरह की हार हुई, इस बार यह टारगेट था कि उन गलतियों को नहीं करना है। इसलिए आप देखिए कि इस बार कैंपेन के बीच में कोई हो हंगामा नहीं हुआ कांग्रेस के किसी कैंपेन में। दूसरा, अजय सिंह एक मजबूत लीडर के रूप में वहां पर स्टैब्लिश होकर पूरे कैंपेन को मैनेज कर रहे थे, सबसे बात करना तमाम जगह, और बहुत सारे मैसेज देने की कोशिश कर रहे थे जो जातियों के आपस के टकराव है उन्हें खत्म करने के लिए। तो ये जाति पर आधारित ये पूरा परिणाम जो है जिस तरह से आएगा वो उसी प्रकार से होगा। या तो ये मार्जिन पांच हजार आठ हजार का है, या तो ये मार्जिन फिर सीधे सत्रह हजार अठारह हजार का है। ये परिस्थितियां रैगांव में बन सकती हैं।
आपने चित्रकूट विधानसभा की बात की, क्योंकि रैगांव से लगा हुआ विधानसभा है। नीलांशु चतुर्वेदी पूरे कैंपेन में अग्रेसिव होकर काम करते रहे देखिए, क्योंकि जो भरजुना माई का क्षेत्र है, जो हेड केंद्र बना रहा प्रचार करने के लिए, तमाम नेता आए, भरजुना मंदिर गए, क्योंकि वो पहले चित्रकूट विधानसभा का क्षेत्र हुआ करता था। फिर नीलांशु का तमाम सभाओं में रहना और उस बात को अग्रेसिव होकर उठाना कि बृजेंद्र सिंह द्वारा वो प्रतिमा बागरी के बालों से चश्मा निकालना, उस बात को हर जगह उठाना, इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है?
देखिए, उपचुनाव में कई बार ये देखा जाता है कि पहले के भी उपचुनाव जो हमने देखे हैं कि जो मुख्य मुद्दे होते हैं ना, उससे इलेक्शन डाइवर्ट हो जाता है, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें पैरेलल चलती हैं। प्रतिमा बागरी का वो पहले जो वीडियो आया जिसमें चश्मा निकालते हुए और ये सब हुआ, उसके बाद कांग्रेस ने अपने ऑफिशियल ट्विटर तमाम जगह से ट्वीट किया सब कुछ कि ये देखिए इनका चाल चरित्र चेहरा, तमाम वीडियोस जारी हो गए। उसका दूसरा पक्ष जब आया तो कांग्रेस बैकफुट में आई। दूसरा पक्ष ये कि शिवराज सिंह चौहान से कुछ कहने गए थे मंत्री, और जब वो आ, कान में कह के लौट रहे थे तो उनकी जेब से वो चश्मा गिर के उनके बाल में गया, वो चश्मा उन्होंने निकाला। एक पक्ष में बहुत एग्रेसिव आप होते हैं, उस उस भाषण को लगातार वो करते भी जा रहे थे कांग्रेस के कैंपेन में, लेकिन दूसरे पक्ष में आप उसमें बैकफुट में भी आते हैं।
सवाल ये नहीं है, सवाल ये है कि कैंडिडेचर क्या है, सवाल ये है कि किन मुद्दों पर चुनाव लड़ा जा रहा। तो मुद्दे तो बहुत छोटे हो गए, लेकिन एक मुद्दा जो वहां की पब्लिक से जो लोग बात कर रहे थे, जो चीजें निकल के सामने आती है कि महंगाई इतना जबरदस्त हिट कर सकती है और वो रिजल्ट बताएगा। अगर ये रेशियो किसी की जीत हार का, मतलब आप समझिए कि अगर शिवराज सिंह चौहान की ऑल सेट टाइप की स्ट्रेटजी जिस तरह से वो कैंपेन करते हैं, मतलब जवाब नहीं रह जाता ना कि एक आदमी कितनी सभाएं, दशहरा सीधे सीधे वहीं रैगांव में, उसके बाद के जो इवेंट्स हैं, उसके बाद जो रात भर रुकना, ये सब कुछ, और उसके बाद अगर ये अठारह हजार से अगर भाजपा की जीत होती है, एक एग्जाम्पल समझिए, तो मतलब शिवराज बनाम कमलनाथ में शिवराज जीत गए। अगर ये कांग्रेस के फेवर में इसी तरह की स्ट्रेटजी बनती है तो मतलब मुद्दे, जाति समीकरण सब कुछ साधते हुए वो एक स्ट्रेटजी बनाकर जो एक प्रबंधन की बात हो रही थी उस हिसाब से ये जीतते हुए दिखेंगे।
एक चेहरे की बात पूरे कैंपेन में देखी गई, नारायण त्रिपाठी कहीं पे चुनाव सभा में नहीं देखे गए और उनका एक वीडियो भी वायरल हुआ जिसमें वो ये कहते सुने गए कि निपटा दो, भाजपा को निपटा दो।
हम्म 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 हम्म
तो नारायण त्रिपाठी का क्या प्रभाव और क्या नारायण त्रिपाठी के द्वारा जो वीडियो वायरल हुआ इसका प्रभाव क्षेत्र में या जनता के बीच में गया?
देखिए, दो चीजें हैं। कैंपेन, बीजेपी कांग्रेस, इन दोनों का कैंपेन है, प्रचार थम चुका है। नारायण त्रिपाठी अलग विंध्य प्रदेश की मांग को लेकर पिछले लंबे समय से प्रदर्शन कर रहे हैं। वो बीजेपी में अपने ही राज, अपनी ही राजनीतिक दल में समर्थन मांगते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी का फोटो लगा के ये सारी चीजें उनकी हो रही हैं। इन सब के बीच जो सबसे महत्वपूर्ण है वो ये है कि क्या वोटर्स पे उस चीज का इंपैक्ट रहेगा। देखिए, एक मैसेज तो रहता है, एक ही जिले के वो विधायक हैं जिस जिले में चुनाव है, उसके बाद उनका ना शामिल होना, और पूरी कोशिशों के बाद भी जब बीजेपी का ये था कि अब बात करके अगली सभा में ले आएंगे, तब भी ना जाना, तो एक मैसेज तो जाता है कि इंसान मतलब अब टिका हुआ है कि इस मांग के साथ हम खड़े हैं, परिस्थितियां चाहे जो भी हो। लेकिन अब जो परिस्थितियां तैयार हो रही हैं, नहीं गए उसके बाद कितना असर होगा ये परिणाम बताएंगे कि हाँ कुछ इंपैक्ट हुआ, क्योंकि उसके पहले वो कई बार सतना के अलग अलग हिस्सों में, रैगांव में भी वो पहुंच चुके थे।
हम्म हम्म
साथ ही साथ एक महत्वपूर्ण विषय ये है कि वहां पर सबकी निगाहें जो है वो कुशवाहा वोट पर बहुत है, और ये बार बार वहां क्षेत्र में भी लोग कह रहे हैं कि सुखलाल कुशवाहा के सपोर्टर और जो सिद्धार्थ कुशवाहा के साथ हैं उनकी भी एक बड़ी संख्या है। अगर ये कन्वर्जन नहीं हुआ तो वाकई वहां कांग्रेस को बहुत फायदा होने वाला है।
ठीक है। ये जो दोनों प्रत्याशी हैं, प्रतिमा बागरी और कल्पना वर्मा, अनुभव की बात होती है क्योंकि एक तरफ कल्पना वर्मा पिछला चुनाव भी लड़ चुकी हैं और एक बड़े मार्जिन से जीता चुनाव, और दूसरी तरफ प्रतिमा बागरी जिला पंचायत का चुनाव भी लड़ी लेकिन हार गई, पार्षदी का चुनाव लड़ी हार गई।
हम्म
तो इसका भी कैंपेन में क्या इस चुनाव में प्रभाव पड़ सकता है जनता के बीच में?
बिल्कुल प्रभाव पड़ सकता है। देखिए, कल्पना वर्मा एक चुनाव लड़ चुकी हैं, अभी पिछला चुनाव जो वो हारी हैं, सैंतालीस हजार वोट मिले हैं उनको। चुनाव लड़ने का, विधानसभा चुनाव लड़ने का एक बड़ा अनुभव है। यहां पर सब कुछ बीजेपी के संगठन के बूते चल रहा है, गणेश सिंह से लेकर जिला अध्यक्ष, तमाम प्रदेश अध्यक्ष, ये एक संगठन काम कर रहा है। लेकिन कल्पना वर्मा के साथ ये प्लस है, अगर ये सारे जाति समीकरण सध रहे हैं कि वो चुनाव लड़ चुकी हैं, उन्हें उस चीज का अनुभव है, और कमलनाथ ने इसीलिए कोई रिस्क नहीं लिया कि किसी और को कैंडिडेचर बनाओ या फिर कुछ और करो। और ऐसी परिस्थितियों में ऐसी परिस्थितियों में वो इन सिचुएशंस में प्लस हैं। लेकिन दूसरे पक्ष की ओर जाइए, मुरलीधर राव Madhya Pradesh भाजपा के प्रभारी हैं, उन्होंने क्लियर कट मैसेज दिया था कि अनएक्सपेक्टेड नाम हो सकते हैं, जमीनी कार्यकर्ता को टिकट दिया जा सकता है, और दे के दिखाया। कांग्रेस में ठीक है, पृथ्वीपुर में बृजेंद्र प्रताप सिंह के बेटे और यहां पर भी पुराने कैंडिडेट सब कुछ, लेकिन उन्होंने चार की चार सीटों में कैंडिडेट बदल दिया और कैंडिडेट बदलने के साथ एक मैसेज दिया कि हम हमारे कार्यकर्ताओं को भी टिकट देंगे। आगे आने वाले समय में जो मैसेज किया है कि अब जो परिस्थितियां हैं वो बहुत बदल जाएंगी, नए लोगों को टिकट देना है, तरह तरह की बातें हैं। इसलिए अनुभव के मामले में तो कैंडिडेट चूंकि पहले चुनाव लड़ चुके हैं और एक सिंपैथी उनके साथ और जुड़ेगी कि वो हार चुकी हैं, एक बार मौका दिया जाए, ये परिस्थितियां भी खड़ी हो रही हैं। और वहां पर जो कैंडिडेट है पहले छोटा चुनाव हार चुकी हैं या जो भी चीजें हो, लेकिन वहां संगठन जितनी ताकत के साथ चुनाव लड़ाता है वो बहुत मायने रखता है।
अंतिम सवाल, कोई भी चुनाव होता है भीतर भीतरघात की बात सामने आती है, क्योंकि ये चुनाव पुष्पराज बागरी जो जुगल किशोर बागरी के बेटे हैं उनकी भतीजी चुनाव लड़ रही हैं, बीजेपी उनको हर जगह साथ में लेके जा रही है, लेकिन नाराजगी हर जगह देखी जा गई है, पहले भी देखी गई, अब भी देखी जाती है, और कांग्रेस में भी भीतरघात की खबरें आती ही रहती हैं।
हम्म हम्म
तो भीतरघात का क्या प्रभाव होगा इस चुनाव में?
देखिए, कांग्रेस में भीतरघात रैगांव सीट में उतना स्पष्ट नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि पिछली बार कैंडिडेट वही थी, इस बार मिल गया, कोई ऐसा फेस लिफ्ट नहीं हो रहा था, कोई ऐसा चेहरा तैयार नहीं हो रहा था कि इन अठारह महीनों में कोई नया चेहरा वहां बूम कर रहा था। बीजेपी के साथ प्रॉब्लम यह है कि पुष्पराज बागरी की पूरी राजनीति इस चुनाव के परिणाम पर भी टिकी हुई है। अगर इस चुनाव परिणाम में स्पष्ट है, आप इसके ठीक पहले जाइए, जो चुनाव दमोह में हुआ, जयंत मलैया, उनके बेटे, सब कुछ चल रहा था, और चुनाव परिणाम जब आए, वो भी वहां से पूर्व मंत्री थे, वो टिकट के लिए थे, लेकिन इनका शामिल होना, इनको टिकट देना, फिर एक हार होना, यहां वही परिस्थितियां हैं। लोग कह रहे हैं कि पुष्पराज बागरी बीजेपी के साथ रहे, आंसू निकल गए जब टिकट कटा, नॉमिनेशन हुआ था, घर से ही दो दो सब कुछ वापस लेना पड़ा। बीजेपी के लिए एक टफ काम है, क्योंकि सवाल सिर्फ सात हजार सात हजार पांच सौ बागरी वोटर का नहीं है, सवाल यह है कि सोशल मैसेज क्या कन्वे हो रहा है। अगर सोशल मैसेज ये कन्वे हो रहा है कि पुष्पराज बागरी के साथ गलत हुआ तो बीजेपी को बहुत नुकसान है। अगर बीजेपी ये समझा पाने में बिल्कुल सफल हो गई, क्योंकि पूरे कैंपेन में देखिए जुगल किशोर बागरी के बारे में जो इमोशनल अपील बड़े लेवल पर बीजेपी को करनी थी शायद वो नहीं हो पाई, लेकिन कांग्रेस कर रही थी कि गलत हुआ, ये तमाम परिस्थितियां जो भी हैं, ये परिणाम निर्धारित कर देंगे कि उनका भविष्य क्या होगा। क्योंकि अगर टिकट काटा गया था परिवार में, ठीक है आपने टिकट दिया, लेकिन जो पहले से फाइनल सब चीजें मान रहे थे और उसके बाद जिस तरह की परिस्थितियों के बाद टिकट कटा, ये आगे आने वाले परिणाम बताएंगे और उस पर बहुत कुछ रैगांव का निर्भर करेगा। ये एक बड़ा सवाल। अब इन परिस्थितियों में यह देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा कि अपने समाज के कितने वोट को साध पाते हैं। अगर उसमें बिखराव की स्थिति हुई, यानी जनता अंदर ही अंदर इस फैसले से, आला कमान के, बीजेपी आला कमान के इस फैसले से नाखुश रही होगी। इसी के साथ यह भी महत्वपूर्ण है कि अब जब ये दोनों अब सारी चीजें रुक चुकी हैं, क्योंकि बीजेपी पर एक बहुत बड़ी बात यह रहती है कि प्रबंधन में कोई मात नहीं दे सकता, तो किस तरह का प्रबंधन रहेगा, कितनी स्ट्रेटजियां फिट बैठी होंगी, हर समाज को जो साधने की कवायद हुई, चाहे बड़े मंत्रियों को बुलाने की कोशिश हो, नरेंद्र सिंह तोमर कैंपेन में आए, उमा भारती आई, सब कुछ हुआ है। अब आगे आने वाले समय में ये परिणाम सब कुछ बता देगा।